Hello everyone and welcome to WSKIPTAC programming channel मैं हूँ भागिलत गिरी और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Types of Tags in HTML, HTML के अंदर कितने types के tags होता हैं यहनि मैं tags की category बताने वाला हूँ आपको सारे tags हम लोग discuss नहीं करने वाले हैं वो further videos में हम discuss करेंगे हर एक tag को इस वीडियो में मैं आपको दो categories बताऊंगा types of tags के अंदर तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के उपर मैंने एक tag को दो हिस्सों में बांट रखा है एक है close tag और एक open tag आपको इस तरफ left की तरफ दिख रहे हैं और open tags क्या होते हैं वो टेग्स होता है जिनकी कोई range नहीं होती अगर आपको आइडिया ना हो तो मैं बतादू कि टैग्स HTML के वो statements होता है जो browser समझता है तो ऐसे statement जिनकी कोई range ना हो जो browser समझता जिनकी कोई range उनको open tags कहा जाता है और open tags के आप example भी देख सकते हो जैसे यह आपका ब्यार टैग है इसको कहता है ब्रेक टैग ब्रेक टैग का काम क्या होता है जहां पर उसको लिखा गया है वहीं execute होना है उसकी कोई range नहीं होती ना उपर ना नीचे जहां वो लिखा जाएगा वहीं execute होगा फिर आप देख रहे है एचार टैग यह नहीं होरीजेंटल रो तो होरीजेंटल रो का जो टैग है वहीं पर एक इमेज लगा के देता आपको और उससे आगे या उससे पहले कु close tag में आप देख सकते हैं कि close tag जो होता है उनकी एक range होती है klar take morning होती मैं क्या होता है सिर्फ ऐक ही जगा पर वहीं पर opening वहीं पर closing लेकिन जो close Opochi jourता है उनकी opening होती क्लोजिंग होती है जैसे सबसे पहला आपका tag है HTML इसके एक range होती है, तो HTML का जो tag है वो पहले open हो रहा है, फिर close हो रहा है, तो close करने का तरीका कुछ ऐसा होगा, कि जहसे तर आपने HTML का tag लिखा है, वो ही लिखना है, बस आपको ये slash include कर देना है, तो वो close हो जाएगा, तो suppose मैं इतना सा portion एक range बताना चाहता हूँ, HTML के tag के अ अपनी एक range हम बताते हैं कि जो P tag के अंदर लिखा हुआ है, यहनि P opening और closing के अंदर जो चीज़े लिखे हुए है, उसको आपको as a paragraph treat करना है, लास्ट में हम लोग चलता है, div tag, div tag जो होता है, वो हम web development में mostly use करते हैं, सबसे ज़्यादा यूज किया जाना वाला tag है div tag, और इसकी भी अपनी एक range होती है, क्या करता है, एक section create करता है, हम लोग deeply इसके बारे में समझेंगे आगे आने वाले videos में, बट यह क्या करेगा, आपको एक range देगा कि इस जगह से इस जगह तक आपको div बनानी है, तो जो close tags होता है, उनकी अपनी एक range होती है, open tags की कोई range नहीं होता हूँ, हम लोग चलते हैं, desktop पे, मैं यहाँ पर एक new file create करनाता हूँ, सबसे पहले, तो जो मैं HTML की file create करूँगा, जैसे मैं अभी आपको tag समझा रहा हूँ, तो मैं tag.html लिख देता हूँ, यह एक HTML की file बन जाएगी, अब इस HTML की file को हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस HTML की file को एक text editor पर run कर लेते हैं, तो यहाँ से मैं open with sublime text editor यूज कर रहा हूँ, आप को भी text editor यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले HTML बनाऊँगा, तो text editor का फाइदा यह है, कि जैसे मैंने HTML लिखा, आप देख सेकते हूँ, कि पूरी की HTML का structure बन लिख देता हूँ, WSQ, tag, तो यह क्या हो गया, title में हमने बताया है, कि इस title को बीच में लिखा हूँ है, उसको एक range दी हमने, कि यहाँ से opening से closing के बीच में जो भी आएगा, वो क्या होगा, title हो जाएगा, जो मैं run to browser करूँ, तो आपको उपर title दिखने को मिल जाएगा, यह सकते हो, यहाँ पर WSQ tag लिखा हो, अब हम बात करते हैं, एक HR tag के बारे में, तो HR tag क्या करता है, क्यूंकि HR tag open tag है, तो जहाँ पर वो लिखा जाता है, वहीं पर execute हो जाता है, हमने यह HR tag लिख दिया, अब यह जहाँ लिखा गया, वहीं execute होगा, तो इसको हम लोग देखते ह एक बार के कुछ इस तरीके का यह दिखेगा, यह क्या करेगा, एक horizontal row create कर देगा आपके लिए, यह वाली, और बाद में, उसके बाद जो भी चीज़े लिखे होगी, वो next line में आजाएगी, तो यह आप देख सकते हो, यहाँ पर HR tag ने कहके है, एक row create कर दी, जहाँ लिखा गया था, वही execute हो गया, अब अगर HR tag को हटा दूँ, और मैं BR tag की बात करो, तो BR tag का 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 है, break करना, तो break करना मतब, जो आपने लिखा है, उसको break करके next line में लिके आ जाता है, तो WSQ और break करके next line में tag लेके आ गया, तो जहाँ लिखा है, वही execute हो जाता है, अगर BR tag ना हो, तब हमारा text के सा दिखता है, एक ही line में दिखता है, आपको types of tag समझ में आ गए होंगे, दो tag है हमारे open और close tag, that's it for this video, thank you so much for watching.